नमस्कार दोस्तों मेरा नाम सोनुर रहत मैं उत्तरपदेश का कोड़ी लखलाव से आज हम आप लोगों को देखा रहे हैं गेहों की फसल में मल्टी प्लेयर इस्प्रे किया जा रहा है किसान भाई घोल तायर करने जा रहे हैं आईए आप लोगों को हम देखाते हैं किसान भ यह मल्टिप्लेयर है एक टंग एक पंप में तीन चमज बरता है इनको किसान भाई को छे पंप बनाना तो अठारा चमज इनको मल्टिप्लेयर डालना पड़ेगा यह देखें किसान भाई काउंटिंग कर रहे हैं कि मल्टिप्लेयर से फसल डार्ग गिरिन होती है पैदावार भी बढ़िया होती है पहली बार किसान भाई उज करता है और ग्रोश भी बढ़िया होती है अगर पीली फसल है तो इसे जार गिन करता है यह किसान भाई का पंप का घोल तयार हो रहा है किसान भाई इसमें लकड़ी और भॉल को हला देजिए अब लगार्ण इससे पहले आपने यूटि प्लेयर यूज किया है कौन से फसल में जीहू में अच्छा जीहू में यूज क्या इससे पहले यूज के साथ दिया था अध्यार को टिंग है तो आपका जीहू बढ़िया यह देखे किसान भाई का खेयत है कितने बढ़िया फसल हुई है सिर्फ इन्होंने मल्टी प्लेयर यूरिया के साथ कोटिंग करके दिया है आज किसान भाई इसका मल्टी प्लेयर का इस्प्रेश भी करने जा रहे हैं किसान भाई आप खुस हैं वल्टी प्लेयर से अब पहली बार यूज कर रहे हैं तो आपको 50-30 बढ़कर पैदार मिलेगी पहले बार यूज की आज को अगर कंट्विन यूज करेंगे 6-7 साल तो आपको खेती भी आगनिक हो जाएगी उसके बाद मल्टी प्लेयर भी देने जरूद नहीं पड़ेगी और अलग से कुछ डालने जरूद नहीं पड़ेगी जूसर्ट अब कि चले गोल तयार होगा आपका हाँ यह देखिए वड़िया इनका गोल तयार हो चुका है अब कितना काला कला हो गया है यह चले किसान भाई आप इसमें पंप में डालिये एक ग्लास से अब कि से पंप का किसान भाई ने घोल तयार किया है तो छे पंप इनके खेत में लगेंगे यह एक पंप का ग्लास समलो पानी है यह किसान भाई जार रहे हैं कि इस पंप में भी किसी डंडी कि सहता हला लेजे पहली हाँ किसान भाई यह देखो इस्प्रे कर रहे हैं मल्टिप्लेर का आप देख रहे हैं कि मल्टिप्लेर की फसल गेहों की यह देखिए इससे पहले किसान भाई ने यूजिया खात साथ मल्टिप्लेर कोटिंग के दिया है आप देख रहे हैं कि फसल कि यह देखे कितनी डार्क ग्रेन है और देखिए पत्ते भी चौड़े हैं ग्रोथ भी हो रही इसकी बढ़िया कि यह देखिए अब जैसे करवाए रहां से इससे पहले बहुत बिर्रा हुआ था इनका ग्यों की फसल अब इसमें ब्यासा है बहुत दलब कल्ले बहुत सारे निकले हुए हैं इनकी फसल अब धनी दिख रही है कि अधान भाई का खेत है हम आप लोगों को दिखाते हैं कि हो की फसल एक पौधे में कितने अंकृत हुए हैं पौधे एक दो तीन ये चार पांच छे साथ आठ नाव दास ग्यारा बारा तेरा चाओदा पंदरा ये एक बीज में पंदरा अंकृत हुए हैं कि टैनियन की देख सकते हैं आप किसान भाई आप किसानों को क्या मसत देना जाते हैं अपने फदल पाइदावार करें अच्छा ज्यादा ज्यादा से किसान यूज कर इसको पाइदावार बढ़के होती है यह किसान भाई का खेत है किसान भाई ज्यादा ज्यादा यूज के रेशियों इसी पाइदावार बढ़िया होती है किसान भाई छे से साथ साल कांटिनू यूज करता है अगर पहली बार यूज करता है तो चालिस से पचाइद पतास तक पैदार बढ़िया मिलती है किसान भाई धन्यवाद आप लोगों को किसान भाई बढ़िया मिलती है